आपका हमारे चैनल में एक बार फिर से स्वागत है और आज हम अपने कंप्यूटर एप्लीकेशन की सीरीज़ में यूनिट टू को स्टार्ट करेंगे। यूनिट यूनिट वन को हम पहले ही ख़त्म कर चुके हैं। इसके अंदर networking basics of internet and mobile technologies को हमने कवर किया था, लेकिन इस यूनिट के अंदर एच की यूनिट के अंदर जो हमारा पहला चैप्टर है वो है इंट्रोडक्शन टू एच इसके अंदर चैप्टर्स तो कई सारे हैं, जैसे introduction to H T M L, advanced H T M L, H T M L forms है, H T M L, D H T M L and C S S का चैप्टर आता है इसके अंदर। लेकिन अभी जो हम चैप्टर इसके अंदर कवर करने वाले हैं वो है हमारा इंट्रोडक्शन टू एच का चैप्टर। प्यारे बच्चों, यहाँ पे ध्यान से देखिए तो यहाँ पे लिखा है introduction to hyper text markup language. H T M L का पूरा नाम जो होता है वो है हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। इसका पहला पार्ट आज हम स्टार्ट करेंगे, जिसके अंदर जो कंटेंट्स मैंने कवर किए हुए हैं उसको जरा ध्यान से देखिए। पहला हमारा टॉपिक है इंट्रोडक्शन, सेकंड में characteristics of H T M L, H T M L versions, H T M L elements, है ना। उसके बाद हमारे हैं types of H T M L elements and H T M L rules. इतने सारे टॉपिक्स को मैंने इसके अंदर कवर किया है। आइए इसको थोड़ा डिटेल में देखते हैं। बच्चों, फर्स्ट टॉपिक मैंने इसके अंदर रखा है इंट्रोडक्शन, तो इसमें थोड़ा सा डिटेल में इसको देखिए। The H T M L or hypertext markup language is a language which provide a means of organizing, formatting the content on web pages and linking the pages. बच्चों, एच टी एम एल एक बेसिक लैंग्वेज होती है जिसके थ्रू आप किसी भी वेब पेज को, किसी भी वेबसाइट को क्रिएट करते हो, है ना। एच टी एम एल का यूज़ करके हम किसी वेबसाइट का एक लेआउट, एक स्ट्रक्चर क्रिएट करते हैं जो किसी भी वेबसाइट के लिए, किसी भी वेब पेज के लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल माना जाता है, है ना। HTML pages include both text and graphics with the sound and various animation effect. HTML का जो पेज हम लोग क्रिएट करते हैं उसके अंदर आप टेक्स्ट को भी यूज कर सकते हो, ग्राफिक्स को यूज करते हो, साउंड, ऑडियो, वीडियो, एनिमेशंस, इन सबको आप अपने एच टी एम एल के पेज के अंदर जो आप क्रिएट करने वाले हो उसके अंदर आप आसानी से इसको यूज कर सकते हो और अपने पेज को क्रिएट कर सकते हो। HTML was created by Tim Berners-Lee in 1991. HTML को डेवलप किसने किया था बच्चों, ध्यान से देखो, टिम बर्नर्स ली ने डेवलप किया था 1991 में, है ना। अच्छा, अब नीचे थोड़ा ध्यान से देखिए, लिखा है यहाँ पे hypertext, hypertext markup language, क्योंकि एच टी एम एल का पूरा नाम होता है हाइपरटेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, तो यहाँ पे मैंने इसको डिवाइड करके थोड़ा अलग-अलग करके आपको समझाने का प्रयास किया है। यहाँ पे ध्यान से देखिए, hypertext is the text used to link various pages, it is the text on a web page which on clicking opens a new web page, है ना। हाइपरटेक्स्ट क्या होता है बच्चों, जब आप कोई सपोज गूगल के अंदर चले जाते हो, वहां पे कोई चीज सर्च करते हो तो आप इसको स्क्रीन पे कुछ कीवर्ड्स दिखते हैं जो आपने डाल के सर्च किया है, है ना। जैसे सपोज आप यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान से देखें तो यहाँ पे मैंने एक पेज ओपन किया हुआ है, यहाँ पे मैंने डाला है ना व्हाट इज कंप्यूटर, तो व्हाट इज कंप्यूटर में यहाँ पे इसके ऊपर टेक्स्ट के ऊपर आप माउस का पॉइंटर लेके आ रहे हो तो यहाँ पे एक हैंड बन के आ रहा है ना, एक थंब हैंड बन रहा है यहाँ पे। इससे ये पता चलता है कि इसके अंदर कोई ना कोई नया पेज लिंक किया गया है, है ना। तो ये जो टेक्स्ट आपको यहाँ पे शो हो रहा है ये हमारा हाइपर टेक्स्ट होता है, है ना। और नीचे एक अंडरलाइन से दिख रहा है, ये क्या है बच्चों, ये मार्क करता है, ये मार्कअप है। इस, इस पर्टिकुलर हाइपर टेक्स्ट को ये मार्क कर रहा है कि इसके अंदर कोई ना कोई पेज, एक नया पेज ऐड किया गया है या लिंक किया गया है। और इसके ऊपर जब आप राइट क्लिक करके ओपन विद न्यू टैब करते हो तो ये एक न्यू टैब में इसका, इसका जो वेब पेज है जो इसके साथ लिंक किया गया है वो एक नए पेज पे ओपन कर देता है बच्चों। ये होता है हमारा, ये होता है हमारा हाइपर टेक्स्ट और मार्कअप। <coughs> बच्चों यहाँ ध्यान से देखो, it means highlighting the text either by underlining or displaying it in different colors or both. तो मार्कअप में कोई अंडरलाइन भी हो सकता है या displaying it different colours or both, है ना, जो आपके हाइपरटेक्स्ट को आइडेंटिफाई करता है कि इसके अंदर कोई ना कोई नया टेक्स्ट ऐड किया गया है, कोई ना कोई नया आपका एक पेज लिंक किया गया है जिसके थ्रू आप उसका आंसर देख सकते हो, है ना। अच्छा, लैंग्वेज क्या हो सकती है बच्चों, ध्यान से देखिए जरा। It refers to the way of communication between web pages which has its own syntax and rules. किसी भी प्रोग्राम की, किसी भी, अ, किसी भी लैंग्वेज की अपना एक अलग सिंटेक्स होता है, अपना एक, एक रूल रेगुलेशन होता है जिसके थ्रू आप किसी भी, किसी भी प्रोग्राम को डिजाइन करते हो, है ना। फिर से एक बार ध्यान दो इस पे, it refers to the way of communication between web pages. अपनी खुद की एक लैंग्वेज होती है, उसका अपना एक सिंटेक्स होता है, उसके अपने कुछ रूल्स होते हैं जिनके थ्रू आप किसी भी, किसी भी प्रोग्राम को डिजाइन करते हो बच्चों। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा बच्चों, देखो यहाँ पे कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ HTML। देखिए इसमें क्या-क्या हो सकते हैं। HTML is the most commonly used language to write web page. HTML एक बहुत कॉमन सी लैंग्वेज होती है जिसका यूज करते हैं किसी वेब पेज को, किसी एक वेबसाइट को डिजाइन करने के लिए। एक बहुत ही सिंपल लैंग्वेज होती है जिसको बहुत आसानी से सीखा जा सकता है। It has gained popularity due to its advantage such as, देखो इसमें क्या-क्या हो सकते हैं, easy to understand and modify. ये बहुत ही आसान होता है समझने में भी, और इसके अंदर मॉडिफिकेशन करना चाहते हो, कुछ अपडेट करना चाहते हो, कोई चेंजेस करना है तो ये भी बहुत आसान होता है इसके अंदर, HTML के अंदर। नेक्स्ट पॉइंट बच्चों देखो, graphics, video and sound can be used and imported to give an attractive look to the web page, है ना। आप ग्राफिक्स, वीडियो और साउंड को ऐड करके इंपोर्ट करा के अपने वेब पेज के अंदर उसको और ज़्यादा अट्रैक्टिव बना सकते हो, है ना, और ज़्यादा क्रिएटिव बना सकते हो, जिससे आपका वेबसाइट और ज़्यादा बढ़िया बन जाएगा। It is versatile language and can be used any platform. ये एक वर्सेटाइल लैंग्वेज होती है जिसको आप किसी भी प्लेटफॉर्म पे यूज कर सकते हो। ऐसा नहीं है कि आप विंडोज़ के अंदर HTML की प्रोग्रामिंग करोगे तो यूनिक्स के अंदर नहीं होगी, या यूनिक्स के अंदर करते हो तो विंडोज़ के अंदर नहीं हो सकती, ऐसा नहीं है। ये एक वर्सेटाइल लैंग्वेज होती है जिसको हम किसी भी ऑपरेटिंग सिस्टम पे जाके आसानी से उसको हम अपनी प्रोग्रामिंग कर सकते हैं।
है ना। It is use to make the text look attractive. इसका यूज करके आप अपने टेक्स्ट को बहुत ज्यादा अट्रैक्टिव बना सकते हो। It is an additional feature of linking one document with another. बच्चों आपको पता है ना कि website is a collection of web pages होता है, तो वेबसाइट के अंदर ढेर सारे पेजेस होते हैं, तो वो पेजेस कैसे दिखते हैं? वो वो पेजेस इसलिए दिखते हैं कि वो आपस में हाइपरलिंक के थ्रू आपस में लिंक होते हैं। सारे पेजेस आपस में लिंक होते हैं और किसकी हेल्प से होते हैं? HTML की हेल्प से होते हैं। One can create and publish web pages to share information with people around the world. आप अपना वेब पेज, अपनी वेबसाइट बना के अगर वेब सर्वर पे होस्ट कराते हो तो वर्ल्ड वाइड उसको कहीं भी देखा जा सकता है। बच्चों ध्यान से देखिए, यहाँ पे कुछ वर्जन्स मैंने डाले हुए हैं। यहाँ पे आप ध्यान से देखिए, the language HTML was modified many times leading to a number of version such as, इसका जो पहला वर्जन आया था वो 1991 में था, HTML 1.0, HTML 2.0 को डेवलप किया गया था 1995 में, HTML 3.2 को डेवलप किया गया था जनवरी 1997 में। देखो बच्चों ध्यान से, 3.2 एंड 4.0 ये दोनों 1997 में था, एक ये जनवरी में आया था और ये दिसंबर में आया हुआ था। HTML 5.0 आया था 2014 में, है ना। अब देखो बेटा बच्चों, नेक्स्ट टॉपिक हमारा HTML elements, tags and attribute. Tag और एट्रीब्यूट्स में क्या डिफरेंस होता है, ये होते क्या है, इनको जरा ध्यान से देखिए क्योंकि इसका यूज हम आगे चल के बहुत ज्यादा करने वाले हैं। तो tag is an HTML command. Tag क्या होता है? एक कमांड होता है, है ना, which instruct the web browser what to show and how to show, है ना। Tag is a command और instruction that is used to create a web page. या टैग क्या होता है? एक कमांड होता है, एक इंस्ट्रक्शन होता है जिसका यूज करके आप अपने स्क्रीन के ऊपर, अपने ब्राउजर के ऊपर क्या दिखाना चाहते हो और कैसे दिखाना चाहते हो, डिस्प्ले होगा तो किस तरीके से हमको दिखने वाला है, ये डिसाइड करता है tag. It shows the structure and appearance of document और web pages that is created for created, है ना। ये शो करता है, उसके स्ट्रक्चर को डिफाइन करता है। HTML के अंदर जब भी आप कोई वेब पेज, कोई भी वेबसाइट डिजाइन करते हो तो उसके स्ट्रक्चर को डिफाइन कर ले, करने के लिए हम लोग टैग का यूज करते हैं, है ना। जैसे कुछ टैग के नाम मैंने यहाँ पे लिखे हैं, देखिए ध्यान से, for example HTML, head, title, ये हमारे ऐसे कुछ टैग हैं जिनका यूज हम लोग जब प्रोग्रामिंग करना शुरू करेंगे तो उसके अंदर हम लोग इसको यूज करेंगे। बच्चों देखो, एट्रीब्यूट क्या हो सकता है? An attribute is a special word or set of words contained in the tag that specify additional information like color, font, element, है ना। तो एट्रीब्यूट क्या हो सकता है? Additional feature of the tag is called attribute. किसी भी टैग का एडिशनल जो फीचर होता है वो टैग कहलाता है, है ना। जैसे कोई फॉन्ट है, आपने कोई चीज लिखा है, उसका कलर चेंज करना चाहते हो, है ना, तो कलर क्या हो सकता है? कलर एट्रीब्यूट हो सकता है, है ना। अलाइनमेंट चेंज करना है, लेफ्ट राइट सेंटर मूव कराना चाहते हो, तो ये क्या है? ये भी हमारा एक एट्रीब्यूट हो सकता है, है ना।
Types of HTML elements. अब जरा ध्यान से देखें बच्चों कि HTML जो हमारा होता है उसके कितने एलिमेंट्स हो सकते हैं, उसके कितने टाइप्स के एलिमेंट उसके अंदर हमने डिफाइन किया हुआ है। इसको जरा ध्यान से देखें। HTML elements can be categorized as container elements and empty elements. Container elements क्या होता है, ध्यान से देखिए यहाँ पे। Elements that include both and an on and an off tag are called container elements. ऐसे टैग जो आप ऑन भी करते हो और लास्ट में कोडिंग खत्म होने के बाद अपने स्टेटमेंट डालने के बाद उसको आप ऑफ करते हो तो उनको हम कहते हैं कंटेनर एलिमेंट। देखिए फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैंने बी लिखा है, बी से बोल्ड होता है, किसी चीज़ को डार्क बनाने के लिए यूज करते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक टैग यूज किया है, यहाँ पे वो है बी टैग, है ना। अब मैंने लिखा Computer Education, उसके बाद इस बी टैग को मैंने स्लैश लगा के क्लोज कर दिया है। इसका मतलब यहाँ पे ओपन हो रहा है और यहाँ पे क्लोज हो रहा है। देखिए यहाँ पे ऑन टैग और यहाँ पे ऑफ टैग, ये होता है कंटेनर टैग। जिस टैग को ओपन करते हैं और लास्ट में जाके उसको हम ऑफ कर देते हैं, ऐसे टैग को हम क्या कहेंगे, कंटेनर टैग, है ना। यहाँ पे देखो बच्चों, यहाँ पे मैंने बी लिखा और बी को क्लोज किया, बी फॉर बोल्ड, इसको ये डार्क करेगा तो output will be Computer Education. इसका मतलब इसने इसको बोल्ड कर दिया। तो ऐसे टैग जो ओपन तो होते हैं बट उसको लास्ट में हम क्लोज भी करते हैं, वो बन जाते हैं हमारे कंटेनर एलिमेंट्स। नेक्स्ट देखिए एम्प्टी एलिमेंट्स क्या होते हैं। Elements that have only on tag do not require an off tag or closing tag are called empty elements. ऐसे एलिमेंट जिसको ऑन तो करते हो बट उसको हम क्लोज नहीं करते, उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं empty elements. For example H R tag which is used to draw a horizontal line doesn't require a closing tag. जैसे कोई हॉरिजॉन्टल रो बनाना है आपको, हॉरिजॉन्टल लाइन क्रिएट करना चाहते हो, तो उसके लिए एच आर तो आप यूज करेंगे बट एच आर को कभी भी हम क्लोज नहीं करते हैं, है ना। तो ये हमारे हो गए HTML के कुछ टाइप्स। बच्चों देखो नेक्स्ट हमारा टॉपिक क्या है, HTML rules का। Some rules regarding HTML elements are as follows. बहुत ध्यान से देखिएगा बच्चों, ये HTML के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बिना इसकी, इसको अच्छे से जाने आप प्रोग्रामिंग अच्छे से नहीं कर पाओगे, इसलिए इसको बहुत ध्यान से देखिएगा, इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। इसको देखिए, पहला पॉइंट क्या कहता है, elements names are not case sensitive. जो एलिमेंट्स होते हैं, जो भी टैग हम लोग यूज करते हैं इसके अंदर, वो केस सेंसिटिव नहीं होता है। केस सेंसिटिव का मतलब क्या होता है, जैसे सपोज आप मोबाइल फोन यूज करते हो, आपने उसके अंदर पासवर्ड लगाया हुआ है कैपिटल लेटर में, है ना, और जब उसको कैपिटल लेटर डाल के ओपन करना चाहते हो तो, तो ओपन होता है, लेकिन जैसे स्मॉल लेटर डालोगे तो वो ओपन नहीं होगा, है ना। अगर ऐसी कंडीशन बनती है तो इसका मतलब वो क्या है, वो केस सेंसिटिव है।
जहाँ पे कैपिटल कोई चीज आपने लिखा है और कैपिटल से ही उस चीज को ओपन कर रहे हो, इसका मतलब वो क्या है, केस सेंसिटिव है। लेकिन जहाँ पे कैपिटल आपने लिखा और, और स्मॉल लेटर डाल के आपने उसको ओपन कर लिया, इसका मतलब वो क्या है, केस सेंसिटिव नहीं है, है ना। तो ये हमारा होता है केस सेंसिटिव। सच एज, यहाँ पे ध्यान से देखिए, small letters and capital letters are treated as same. मतलब अगर कोई चीज आपने स्मॉल लेटर में लिखा है और उसी चीज को आपने दोबारा कैपिटल लेटर में डिफाइन किया है तो हमारे उस प्रोग्राम के ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। For example B R tag is the same as B R tag, है ना। कहीं पे अपने प्रोग्राम के अंदर कहीं पे आपने बी आर को कैपिटल लेटर में लिखा है, उसके बाद फिर आके नीचे फिर कहीं आके आपने उसको बी आर को स्मॉल लेटर में लिख दिया, तो उससे हमारे प्रोग्राम के ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ेगा और एक्शन सेम होगा। बी आर का मतलब लाइन को ब्रेक करना होता है, ये कैपिटल बी आर भी लाइन को ब्रेक कर देगा और स्मॉल बी आर भी हमारे लाइन को ब्रेक कर देता है, है ना। नेक्स्ट पॉइंट देखिए बच्चों, attribute names are also not case sensitive. Attributes जो होते हैं, मैंने बताया था ना, extra feature of the tag is called attributes. H R ये होता है हॉरिजॉन्टल लाइन क्रिएट करने के लिए। बच्चों इसके अंदर मैंने एक देखो साइज लिखा है, साइज क्या है, ये एक एट्रीब्यूट होता है, किसका, हॉरिजॉन्टल लाइन का। अगर साइज को आपने कैपिटल में लिखा है तब भी वो डिजाइन कर देगा, और, और अगर साइज को आपने स्मॉल लेटर में लिखा है तब भी वो लाइन को क्रिएट कर देगा। इसका मतलब ये हुआ कि साइज जो हमारा एट्रीब्यूट पास होता है किसी भी टैग के अंदर, वो क्या होता है, वो केस सेंसिटिव नहीं होता, उसको आसानी से आप कैपिटल या स्मॉल लेटर में आराम से यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट बच्चों देखो, attribute value are case sensitive. Attribute के अंदर ये जो वैल्यू होती है, ये वाली वैल्यू, ये होती है case sensitive, specially if they refer to a file. For example, if the file name in body in body background equal to flower dot JPG. जैसे सपोज आपने एक टैग यूज किया बॉडी के नाम से और एक बैकग्राउंड का आपने यूज किया है एक एट्रीब्यूट, और इसके अंदर की जो वैल्यू है फ्लावर डॉट जेपीजी, इसको आपने लिखा है स्मॉल लेटर में, है ना, इसको लिखा है स्मॉल लेटर में, जबकि एक्चुअल जो फाइल आपके डेस्कटॉप पे रखी है ये फाइल, उसका नाम कैपिटल लेटर में लिखा है। इसका मतलब ये है कि अगर आपकी एक्चुअल ओरिजिनल फाइल जो है वो कैपिटल लेटर में है तो बैकग्राउंड के सामने जो वैल्यू पास करेंगे वो भी कैपिटल लेटर में ही करना है, सेम जैसे आपने दिया है उसके अंदर, है ना, क्योंकि ये केस सेंसिटिव होता है। अगर आपने स्मॉल लेटर में कैपिटल है स्मॉल में कर दिया या स्मॉल है कैपिटल में कर दिया तो ये आपके बैकग्राउंड को चेंज नहीं करेगा, है ना। May not be the same as the file name in body background equal sign flower dot JPG, क्योंकि ये दोनों वैल्यू हमारी अलग-अलग होती है। वैल्यू जो होती है वो हमेशा केस सेंसिटिव होती है।
बच्चों नेक्स्ट पॉइंट देखो, attribute values should be placed between quotes when they contain spaces or special characters. जब भी आप आ, किसी भी टैग के अंदर कोई भी एट्रीब्यूट पास करते हैं तो उसके अंदर जो वैल्यू लिखेंगे उसको आप डबल कोट्स में डालेंगे। ये भी हमारा एक रूल होता है कि जब भी इसके अंदर कोई वैल्यू आप पास करिए तो दोनों तरफ से डबल इन्वर्टेड कामा के अंदर इसको पास करिए, है ना। ये भी हमारा एक रूल है, इसको भी हमको याद रखना है। बच्चों नेक्स्ट पॉइंट हमारा देखिए, you can use as much space between the tags. For example, आप दो टैग के बीच में अगर आपने एक्स्ट्रा स्पेसेस डाल दिया है तो इससे हमारे टैग के ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ता है। अगर आपने ऐसे लिखा है बी, बी फॉर बोल्ड करना है, bold text then B close, है ना, आप ऐसे भी लिख सकते हो। और अगर आपने इसको ऐसे लिखा इस तरीके से और बीच में ये सारे हमारे ढेर सारी स्पेस कर दिया है आपने, तो तब भी हमारे प्रोग्राम के अंदर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। The output will be bold text, ये आउटपुट डिस्प्ले करेगा, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन कोशिश करना है कि हमारी अच्छी से फॉर्मेटिंग हो, सिंटेक्स हमारे अच्छे से लिखे जाएँ, इसमें गैप ना किया जाए। लेकिन अगर गलती से आपने इसके बाद दोनों तरफ एक्स्ट्रा स्पेसेस ऐड कर दिए हैं तब भी हमारे प्रोग्राम के ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। बच्चों नेक्स्ट, नेक्स्ट पॉइंट हमारा देखिए, element name can not be contain spaces. Element name मतलब जो टैग आपने यूज किया है उसके अंदर स्पेसेस नहीं हो सकता, यहाँ पे आपको स्पेस नहीं डालना है, ये हमारा तरीका गलत होता है। You should not give any spaces between, अब देखो लेस देन सिंबल है और ये ग्रेटर देन का सिंबल है, इसके बीच में यहाँ पे स्पेस आपको नहीं देना है। For example, if you have to give a line break, the command can be BR or BR, मतलब BR small भी हो सकता है, BR capital letter में भी हो सकता है, but not space BR। आपने यहाँ भी स्पेस डाल दिया, B लिखा, फिर यहाँ भी स्पेस डाल के आगे स्पेस कर दिया, तो ये जो तरीका है, ये जो आपने लिखा है, ये पूरी तरीके से गलत है, ऐसा नहीं लिखना है हमको। ठीक है बच्चों, देखिए नेक्स्ट पॉइंट हमारा देखिए, browsers ignore unknown elements and unknown attributes. बच्चों जो टैग्स होते हैं वो दो टाइप के होते हैं, एक होता है प्री डिफाइंड टैग, एक होता है यूजर डिफाइंड टैग। तो HTML के अंदर जो हम प्रोग्रामिंग करते हैं वो हमारा प्री डिफाइंड टैग होता है। इसके पहले चलता था फाउंडेशन ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, उसके अंदर हम लोग XML पढ़ा करते थे। तो XML का पूरा नाम होता था एक्सटेंसिबल मार्कअप लैंग्वेज। तो XML के अंदर जो हम टैग यूज करते थे वो यूजर डिफाइंड टैग हुआ करता था, है ना। तो इसके अंदर ये क्या, क्या, क्या बोल रहा है, ब्राउजर इग्नोर्स अननोन एलिमेंट्स, मतलब यूजर डिफाइंड टैग को इसके अंदर हम यूज नहीं कर सकते। पता लगा ऐसा टैग आपने यूज किया जो, जो HTML के अंदर यूज ही नहीं होता, ऐसे बनाए ही नहीं गए ऐसे टैग, तो उसको क्या करेगा हमारा ब्राउजर, उसको क्या कर देगा, उस, उन टैग्स को सीधे-सीधे इग्नोर करेगा कि वो टैग भाई बने नहीं है तो उसको, उसको दिखा कैसे सकता है, वो इग्नोर कर देगा क्योंकि वो अननोन एलिमेंट्स हैं, है ना। अगर यूजर डिफाइंड होता तो XML वगैरह में यूज हो सकता था, लेकिन अगर वो अननोन है, इसका मतलब वो प्रीडिफाइंड टैग नहीं है, पहले से बना हुआ नहीं है, तो वो हमारे ब्राउजर में डिस्प्ले नहीं करेगा। Elements can be nested, for example to make text bold, underline, है ना, it and use B U and U B. बच्चों देखो ध्यान से, अगर आपने किसी स्टेटमेंट में एक से ज़्यादा टैग यूज किया है, जैसे मैंने देखो यहाँ पे बी यूज किया और यू किया, बी फॉर बोल्ड होता है, यू से अंडरलाइन होता है, मतलब टेक्स्ट लिखना चाहते हो उसके नीचे एक अंडरलाइन बन के आए, तो बी और यू आपने लिखा, लेकिन जब इसको इधर लाके क्लोज करोगे तो ये लास्ट वाला जो होता है ये आके पहले क्लोज होता है, ये हमारा सिस्टम होता है, है ना। ऐसे बी जो होगा ये आके हमारा लास्ट में क्लोज होता है। ये इसका सही सिंटेक्स है, ये एकदम सही तरीका है आपको क्लोजिंग करने का। ये जो हमारा है सिंटेक्स जो होता है ये हमारा करेक्ट तरीका होता है। एंड not, इसका मतलब क्या कि आपको ऐसे नहीं लिखना है, है ना। जैसे आपने बी यू लिखा, बोल्ट और अंडरलाइन यहाँ पे यूज किया और टेक्स्ट लिखने के बाद आपने बी को पहले क्लोज कर दिया, ये बिल्कुल गलत तरीका है, ऐसे नहीं करना है, क्योंकि यू पहले लास्ट में आपने किया है तो यहाँ पे सबसे पहले यू करना चाहिए था और लास्ट में आके आपको यहाँ बी करना चाहिए था। तो ये जो तरीका है ये पूरी तरह से गलत तरीका है। तो बच्चों मुझे लगता है कि ये लेसन आपके लिए, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी प्रोडक्टिव होगा।